मैं उनके प्रति लॉयल नहीं हूँ, वफादार नहीं हूँ, इसलिए झगड़ा होता है।
हेलो गाइस, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे और एक न्यू वीडियो में। <coughs> आज है फ्राइडे। फ्राइडे की शाम से मैं सैटरडे की ब्लॉग की स्टार्टिंग कर रही हूँ और यहाँ पे मैं बना रही हूँ ये पापड़, रिंग पापड़ बोलते हैं। तो ये बहुत ही लाइट <laughs> और हल्का फुल्का होता है खाने में और बहुत ही जल्द ख़त्म हो जाता है। बहुत ही अच्छा लगता है मुझे खा के। अभी आ गए हैं, हार्दिक अपना मिल्क पी रहा है और हम यहाँ पे आ, मैं अपने लिए और हबी के लिए काली चाय बना रही हूँ, साथ में पापड़। और ये देखिए मैं वीडियो करते करते पापड़ से फ्राई कर रही थी तो ज़्यादातर पापड़ जल ही गए। तो इसलिए बोलते हैं एक टाइम में एक ही काम करना चाहिए, नहीं तो दोनों काम ख़राब हो जाते हैं। <laughs> देख सकते हो। आ, तो हम चाय पी रहे थे तभी <coughs> पास की जो हमारी दो सिस्टर हैं उन लोगों ने हार्दिक के लिए पिज़्ज़ा भेजा। ये देखिए सभी हार्दिक पापड़ खा रहा था और पिज़्ज़ा देख के पापड़ ना हबी को दे दिया। आप लोग देखना। <laughs> अभी दे देंगे पापड़ हबी को। ये देखिए पापड़ हार्दिक ने हबी को दे दिए और पिज़्ज़ा खाने में बैठ गया। उसको पिज़्ज़ा बहुत ही पसंद है और कौन होगा ऐसा जो पिज़्ज़ा पसंद नहीं है। ये पिज़्ज़ा हट का पिज़्ज़ा था, बहुत ही टेस्टी था। कल शाम को आया था। हार्दिक ने ऑलरेडी बिस्किट मिल्क खा लिया था, लेकिन उसके बाद पिज़्ज़ा देख के रुका नहीं गया, वो भी पिज़्ज़ा पे टूट पड़ा। हाँ बहुत ही टेस्टी था। हाँ मुझे तो सीरियसली बोल रही हूँ, dominoes का पिज़्ज़ा भी बहुत खाया है, लेकिन पिज़्ज़ा हट का पिज़्ज़ा आज खाई हूँ तो पिज़्ज़ा हट का पिज़्ज़ा ना dominoes के पिज़्ज़ा से बहुत बेटर है, बहुत ही टेस्टी <coughs> और बहुत ही बढ़िया वाला था। ये पनीर पिज़्ज़ा था, आ, तो बहुत ही टेस्टी वाला था। तो पिज़्ज़ा वगैरह खा के साढ़े आठ बजे में थोड़ा आराम करने के लिए लग गई थी। उसके बाद आज अभी ड्रम स्टिक लाए थे, तो वही बनाने की तैयारी कर रही हूँ। ड्रम स्टिक में हमेशा हम सरसों डालते हैं, सरसों, अदरक, लहसुन, प्याज सब कुछ ले रही हूँ, टमाटर सभी पीस के उसको बनाऊँगी ड्रम स्टिक की करी। और साथ में एक करी बना रही हूँ। ये हमारी प्लेट रेडी हो रही है, drumsticks और सरसों बहुत ही टेस्टी बना था। साथ में थोड़ा सा सलाद और एग omelet बना रही हूँ। तो फाइनली देखिए हमारी थाली, drumsticks और आलू, साथ में omelet, थोड़ा सा सलाद और प्याज और थोड़ा सा आलू का भरता, और यहाँ पे हबी भी खा रहे हैं। आ, तो drumsticks बहुत ही मुझे पसंद है, किस किस को पसंद है बताइएगा। आ, तो रात में और वीडियो नहीं की है, सुबह का टाइम है। आ, कचरा वाले की तरह सारे तरफ से कचरा उठा रही हूँ, सारा कुछ साफ कर रही हूँ यहाँ पे।
देख सकते हो थोड़ा बहुत सब्ज़ी के छिलके हैं, प्लास्टिक है, पनीर के डब्बे हैं, सारा कुछ इधर उधर पड़ा हुआ है। सुबह का टाइम तो हम कचरा वाली ही बन जाते हैं ना, हर एक हाउस वाइफ सुबह सुबह कचरा वाली बन जाते हैं। आ, तो इसको साफ़ कर लेते हैं। और आज मॉर्निंग वॉक पे नहीं गई तो घर का ही काम किया। और यहाँ पे मैं अभी के लिए सुबह का नाश्ता रेडी कर रही हूँ। <coughs> रात का चावल बचा हुआ था तो अभी के लिए मैंने आलू का भरता डाल दिया। इसमें थोड़ा सरसों का तेल, प्याज और वो क्या बोलते हैं, मिर्च डाल के एक थोड़ा सा भरता टाइप बना के उनको दे दूँगी। उनको बहुत ही पसंद है। और कौन किसको पसंद नहीं है भरता बताइए, सबको पसंद है, सभी लोगों को भरता बहुत ही पसंद है। तो यहाँ पे मेरी भट्टा बन रहे हैं, साथ में एक एक बॉयल बॉयल करके उनको दे रही हूँ। तो और हाँ गाइस <coughs> अभी के खाना के जाने के बाद यहाँ पे मैं अपनी थाली रेडी करके ले रही हूँ। कल ही अजवाइन वाली पूरियों का एक डो बचा हुआ था ना, उसको मैंने बना ली और साथ में भी विंडो ओपन कर रही हूँ, अभी देख सकते हो। तो दो बचा हुआ था, उससे मैंने पूरियाँ बना ली। और चलिए फटाफट से खा लेते हैं, हार्दिक अभी तक उठा नहीं है। और थोड़ा सा काली चाय भी ले रही हूँ। तो गाइज आराम से खा लेते हैं। तो आप लोगों का क्या हाल है, कैसे हो बताइएगा। मैं स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ, आराम से चल रही है लाइफ। तो हार्दिक भी उठ गया था, उसके बाद मैंने उसको खाना पीना खिला दिया था, नाश्ता वगैरह, उसको रोटी और भुर्जी दी थी। और स्कूल वगैरह तो बंद ही है, जानते हो फाइनल एग्जाम होके गया है। तो अभी हार्दिक यहाँ पे खेल रहा है अपने फ्रेंड्स के साथ, ये देखिए। तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर बाद आप लोगों को सामने से। हेलो दोस्तों, कैसे हो? अभी हार्दिक ने बाहर में खेला थोड़ा बहुत फुटबॉल, तो एक घंटे के करीब उसने खेला, फिर अंदर आ गई हूँ। अभी एक बजने वाले हैं, तो हार्दिक को भी नहलाना धुलाना है। और सोचो यार आर्ट स्कूल नहीं लेके जाते उसको, आज सैटरडे है ना, तो आर्ट स्कूल उसको नहीं लेके जाते, क्योंकि एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद उसको ऑफ बिल्कुल भी नहीं मिला, छुट्टी उसको बिल्कुल भी नहीं मिली। एग्ज़ाम जब से ख़त्म हुआ तब से मतलब कराटे क्लासेस वो जा रहा है, तो आज उसका मन नहीं है, ऐसा मुझे फील हो रहा है कि आज उसका मन नहीं है। और पास में ही जो सुबह सुबह हम प्लेग्राउंड जाते हैं ना, तो वहाँ पे उसको लेके जाऊँगी। बोल रहा है कि वॉकिंग जोन में वॉक करना है, तो कोई बात नहीं, लेके जाएंगे शाम को। हाँ तो आ, आप लोगों से थोड़ी सी बात करने के लिए आई थी। और आप लोगों को बताई थी ना मैं कि ये हाँ ये सब क्यों हो रहा है, आ, क्यों हस्बैंड का बिहेवियर ऐसा है, क्या मैंने कोई गलती की है या उनके साथ मैं लॉयल नहीं हूँ। तो यही सब आप लोगों को आज बताने वाली हूँ कि एक्चुअली बात क्या है, क्यों हस्बैंड इतना गुस्सा रहते हैं, मारने भी लग जाते हैं, हाथ भी उठाते हैं, तो ऐसा क्यों है, क्यों क्या आ, मैं उनके साथ लॉयल नहीं हूँ, क्या रिश्ता दूर तक नहीं रखना है, ऐसा <laughs> आप लोग सोच रहे होंगे और वीडियो में भी यही दिखाने की कोशिश हो रही है है ना? <laughs> आ, तो गाइज़ तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगी ऐसा कुछ भी नहीं है। आ, ये जस्ट मैं एक वीडियो के ज़रिए एक प्रैंक की हम प्रैंक कर रहे हैं। आप लोगों के साथ बोल लो वीडियो जो भी देखते हैं उन लोगों के साथ। क्योंकि हाँ वीडियो में कुछ मसाला होना चाहिए। मैंने मैं आज तक नोटिस कर रही हूँ जितने भी हाँ ऐसे कपल्स लोग वीडियो वगैरह बनाते हैं आ, वो लोग ना ऐसे प्रैंक बहुत करते हैं और फैमिली को मसालेदार बनाने के लिए ब्लॉगिंग में ये सब ना इंक्लूड करते हैं। ले लो कोई हाँ आ, क्या बोलते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो गया आ, कोई हाँ प्रैंक हो गया या कोई हस्बैंड वाइफ का झगड़ा हो गया हस्बैंड ने दूसरी बीवी ले आए हाँ पत्नी का किसी के साथ अफेयर है ये सब दिखाना तो नॉर्मल है ब्लॉग में। और इससे मतलब क्या होता है ना व्यूअर्स अट्रैक्ट होते हैं व्यू उस मतलब देखना चाहते हैं कि आगे क्या होगा आगे क्या होगा। तो मैंने भी मतलब कोई गलत इरादे से नहीं बट थोड़ा सा मतलब वीडियो का कंटेंट थोड़ा सा मैं चेंज कर रही थी। आ, क्योंकि अभी तक तो तीन साल के करीब हो गए मेरे चैनल को और अभी तक तो कोई ग्रोथ नहीं है उतना। पैसा तो मिल रहा है थोड़ा बहुत बट ग्रोथ उतना नहीं है चैनल में। तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा सा चैनल को थोड़ा सा चेंज किया जाए थोड़ा वीडियो को मसालेदार बनाया जाए ताकि थंबनेल झूठी भी ना लगे और वीडियो में थंबनेल में जो है वो वीडियो में आप लोगों को वो मिले। तो मैं वही मतलब थोड़ा सा मसालेदार थोड़ा चटपटा वीडियो आप लोगों को आ, देने की कोशिश कर रही थी। हाँ जितने भी लोग मेरे केयर करते हैं जो भी है तो उन लोगों ने पूछा कि बात क्या है बात क्या है बात क्या है। वीडियो वगैरह थंबनेल वगैरह देख के लेकिन हाँ मैंने उन लोगों को क्लियर कर दिया कि ये नहीं एक <laughs> नाटक है हम दोनों के बीच का। आ, ऐसा कुछ भी नहीं है अभी इतना हाथ अभी हाथ वगैरह आज तक <laughs> उठाए नहीं है और ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ ये नहीं है कि बहुत ही मतलब ऐसा आ, वो है कि हस्बैंड एकदम से ही गुस्सा नहीं करते, बहुत ही स्वीट, बहुत ही ऐसा वगैरह है। वो नाटक वगैरह टाइप नहीं करूँगी क्योंकि गुस्सा उनको भी आता है। एक जब एक रिलेशन में होते हो ना गुस्सा वो सब तो लगा ही रहता है, गुस्सा हो गया तो कभी कुछ इमोशंस वगैरह, झगड़ा वगैरह, वो सब तो लगा रहता है ना। ये नहीं कहूँगी कि हमारे बीच में आज तक ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, होता है बट इस लेवल का <laughs> नहीं, जैसे मैं वीडियो में दिखाती हूँ ना, उस लेवल का कुछ नहीं है कि हम अभी हाथ उठाते हैं, खाने के लिए दे रही हूँ, नहीं खा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी परोस देती हूँ मैं वो खा के चले जाते हैं और मैं भी इतना गुस्सा मतलब गुस्सा नहीं करती। बट वीडियो को थोड़ा मसालेदार बनाने के लिए, थोड़ा चटपटा बनाने के लिए थोड़ी सी prank video बना रही हूँ और आज ही डिस्क्लोज कर रही हूँ उस बात को कि ये थोड़ा सा मतलब हम दोनों प्रैंक बंद कर रहे थे और आगे भी ऐसा चलता रहेगा, आगे भी ऐसे वीडियो आप लोगों के सामने आती रहेंगी। मैसेजेस आ रहे थे, आगे आगे भी आप लोगों के सामने ऐसे वीडियोस ऐसे मैसेजेस आते रहेंगे। सिर्फ आज सभी को बता दे रही हूँ, अगर कोई वीडियो को एकदम से स्क्रिप्ट नहीं करके एकदम फुल देखे तो पता चल जाएगा कि ये हम दोनों के बीच का प्रैंक है। वीडियो को थोड़ा सा मसालेदार, थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए ये एक तरीका है मेरा। हाँ, कोशिश तो करनी चाहिए ना, हर तरह की कोशिश करनी चाहिए, किसी के लिए कोई हार्मफुल नहीं है। हम अपनी फैमिली की वो सब दिखा रहे हैं थोड़ा नाटक टाइप से, कोई हार्मफुल नहीं है किसी के लिए, तो दिखाना कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप लोग के सामने वो लेके आती हूँ। बाकी हाँ, देखा है बहुत लोगों को, मैंने भी सोचा क्यों ना थोड़ा सा ये भी ट्राई करके देखे, तो बस सही है। <laughs> आ, देखती हूँ वीडियो को आज और आगे बढ़ाऊँगी कि नहीं बढ़ाऊँगी। <coughs> आप लोगों से इसमें जो बातचीत की उस पर डिपेंड करेगा वो कितने टाइम का है। अगर लंबा हो गया तो मैं उसको और आगे नहीं बढ़ाऊँगी, अगर आठ नौ दस मिनट के अंदर हुआ तो वीडियो को आगे बढ़ाऊंगी शायद। तो गाइस होप कि आप सभी लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगे। अच्छा लगे तो प्लीज़ <coughs> लाइक कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही थंबनेल देख के वीडियो में आते रहे। Thank you guys, bye bye.